हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी, आलू ब्रेड की सैंडविच, जो बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही इजी स्टेप से हम आपको बताएंगे। चलिए फिर फटाफट बनाना शुरू करते हैं। इधर कढ़ाई चढ़ा के मैंने एक टेबल स्पून Oil डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे राई हाफ़ टी स्पून, ज़ीरा हाफ़ टी स्पून और चार से पाँच पत्ती हम डाल देंगे करी पत्ता। अगर आपके पास फ्रेश हो तो फ्रेश डालिए, वरना आप सूखा इस, उसको स्किप भी कर सकते हैं। और एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ले लिया, इसको आमलेट कट काट मैंने बारीक बारीक काट लिया है। बस इसको हमको हल्का सा फ्राई करना है सॉफ्ट होने तक। ये देखिए प्याज मेरी हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्ची मैंने चॉप करके डाल दिया है। एक टेबल स्पून डालेंगे हम शिमला मिर्च, इसको भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया है, ये भी ऑप्शनल है। ये मैंने बॉयल आलू ले लिया है, चार मीडियम साइज़ का लिया था, इसको मैंने कद्दूकस करके डाला है। आलू को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे Chilli flakes हाफ़ टी स्पून, काला नमक डालेंगे वन थर्ड टी स्पून, Chaat masala डालेंगे हाफ़ टी स्पून, भुना ज़ीरा डालेंगे हाफ़ टी स्पून और एक टीस्पून हम इसमें डालेंगे Lemon juice. इन सबको अच्छे से मिलाएंगे हम, मसाला अच्छे से मिल जाए इसमें आलू में। बहुत ही अच्छे से आलू को फ्राई कर लीजिए। बहुत ही टेस्टी सी ये सैंडविच बनकर तैयार होती, इजी भी है। हाफ़ टी स्पून डाल देंगे इसमें हम नमक। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। ये देखिए आलू मेरा अच्छे से हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद भी थोड़ा सा हम चला लेंगे, क्योंकि आलू मेरा अब भुन चुका है। इससे ज़्यादा हमें आलू को नहीं पकाना है। ये देखिए आलू मेरा बिल्कुल रेडी हो गया। अब इस गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसको हम साइड कर देंगे ठंडा होने के लिए। चलिए अब इसकी हम चटनी बना लेते हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लिया है, थोड़ा सा हरी, दो तीन हरी मिर्ची है और पुदीना धनिया ले लिया है ढेर सारा। सबको अच्छे से वॉश कर लिया था मैंने। हाफ़ टी स्पून डाल देंगे नमक, काला नमक डाल देंगे हाफ वन थर्ड टी स्पून। काले नमक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। ये मूंगफली हम डाल देंगे एक टीस्पून, अगर आपके पास नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। और Lemon juice ले लेंगे एक टीस्पून।
अब थोड़ा सा पानी डाल कर हमें एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। अब इधर चलिए हम रेड ये ले लेते हैं, चटनी बना लेते हैं। तो टमाटर सॉस मैंने ले लिया एक एक टीस्पून, एक टेबल स्पून और एक टेबल स्पून हम ले लेंगे मायोनीज़। इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको मायोनीज़ नहीं है तो आप सिर्फ टमाटर की चटनी से बना लिए, लेकिन मेरे यहाँ सबको मायोनीज़ बहुत पसंद है तो मैं इसमें मिला ले रही हूँ। अब इधर मैंने ब्रेड ले लिया है। इस तरह हम ब्रेड पर पहले मायोनीज़ वाली चटनी लगाएंगे। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट टेस्टी सी ये सैंडविच बनकर तैयार होती है। और दो ब्रेड और हम लेंगे इस ये। अब इस पर हम ये चिली वाली लगा लेंगे, जो गहरी चटनी हमने बना के रखा है उसको लगाएंगे। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, बहुत ही चटपटी सी बनती है। आप इसकी जगह चिली सॉस भी ले सकते हैं, लेकिन ये घर के बना के आप बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी सी सैंडविच बनेगी आपकी। अब जो आलू का मिक्सचर मैंने बना के रखा है, अब उसको इस पर हम लगाएंगे। इस तरह से हम इस पर इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए आलू बहुत अच्छे से लग गया है। अब एक ब्रेड उठाकर हम इसके ऊपर रख देंगे। ये देखिए अब इधर गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने एक तवा चढ़ा दिया है और उसमें हमने डाल दिया एक टीस्पून बटर। अब गैस की फ्लेम लो रखिएगा। लो फ्लेम पे आप बनाएंगे तभी आपकी सैंडविच जो है बिल्कुल क्रंची सी बनेगी। इस तरह से उलट पलट के आप करते रहिए, जिससे कि एक तरफ से हमारी ब्रेड जले नहीं। दूसरी वाली भी हम सैंडविच इस पर डाल देंगे, जिससे कि हमारी दोनों सैंडविच बराबर में तैयार हो जाए। ये देखिए गैस की फ्लेम मैंने बिल्कुल लो रखा है। पहले तवे को आप हाई फ्लेम पे हीट कर लीजिएगा, उसके बाद लो फ्लेम कर दीजिएगा। ये देखिए मेरी सैंडविच बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब इसको हम सर्व करते हैं। तो पहले हम इसको इसकी कटिंग कर लेते हैं। जिस शेप में आप कटिंग करना चाहते हैं आप कटिंग कर लीजिए। ये देखिए अंदर से है ना बिल्कुल ग्रीन ग्रीन सी सैंडविच हमारी बनकर तैयार हुई। बहुत इजी है और ये आलू तो सभी के घर में होता है, तो इस सैंडविच को आप बना के ट्राई ज़रूर करिएगा।
ये देखिए, अब चलिए इसको हम सर्व करते हैं। ये देखिए, रेड चटनी और Green chutney दोनों के साथ में ये मैंने बनाया है। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी सी मेरी सैंडविच बनकर तैयार हो गई है। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी, इसे बनाइए, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी सैंडविच की रेसिपी कैसी लगी। नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.